जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सीबीएसई ने अपना सैंपल पेपर रिलीज कर दिया है क्लास टेन और ट्वेल्थ के लिए, जो 2020 से लेकर 2021 के बोर्ड एग्जाम्स के लिए बहुत ज़रूरी माने जाते हैं। ये एक तरह का की फैक्टर है जिससे कि हम किसी भी तरीके के एग्ज़ाम्स को आसानी से ले सकते हैं। इसीलिए सैंपल पेपर बहुत एसेंशियल होता है, क्योंकि ये हम लोगों को ब्लूप्रिंट बताता है कि आखिर एग्ज़ाम में किस किस टाइप के क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन साइंस पे है उस पे कुछ पूछा जा रहा है कि list any two observation when ferrous sulphate is heated in a dry test tube. ये क्वेश्चन जो है ये चैप्टर वन से है, ये चैप्टर वन से है जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन का एक टाइप है। सबसे पहले हमें पूछा जा रहा है कि फेरस सल्फेट क्रिस्टल को यदि हम लोग ड्राई टेस्ट ट्यूब में यदि हीट करें तो क्या होगा। तो यदि फेरस सल्फेट के क्रिस्टल्स को हमारे पास, यदि फेरस सल्फेट के क्रिस्टल्स है that is F E S O four, ये फेरस सल्फेट के जो क्रिस्टल्स होंगे ये एनहाइड्रस होंगे, that is solid in solid state. इसको यदि हम लोग हीट करें, यदि इसको हीट किया जाएगा तो फेरस सल्फेट के जो क्रिस्टल्स हैं वो चेंज हो जाएंगे फेरिक ऑक्साइड पे, that is F E two O three plus sulphur dioxide पे और सल्फर ट्राइऑक्साइड पे, that is S O three. यदि हम इन सभी का स्टेट लिख सके तो आसानी से हम इस चीज़ को समझ सकते हैं, इसके स्टेट को आसानी से लिखा जा सकता है। यहाँ पर जो फेरस सल्फेट के क्रिस्टल्स हैं that is F E S O four, ये सॉलिड स्टेट पे है। इसे हम लोग क्या कर रहे हैं तो हीट कर रहे हैं, बनेगा फेरिक ऑक्साइड, ये उसके अंदर एसिड के रूप में होगा, plus sulphur dioxide gaseous form पे, प्लस सल्फर ट्राइऑक्साइड, ये भी गैसियस फॉर्म पे होगा। ये जो गैसियस फॉर्म पे सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड है, ये क्या करेगा, एक तरीके के वाफ्टिंग गैस को क्रिएट करेगा जो कि जेंटली हमारे नाक की तरफ आएगा। होगा क्या कि ये जो ग्रीन कलर्ड कलर में फेरस सल्फेट के क्रिस्टल्स हैं ये ग्रीन कलर से चेंज हो जाएंगे, ये ग्रीन कलर से लाइट ग्रीन बन जाएंगे और ये एक तरह का डिकम्पोजिशन रिएक्शन का टाइप भी है। तो हमें यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि दो ऑब्जर्वेशन बताइए जब फेरस सल्फेट के क्रिस्टल्स को हीट करेंगे तो। तो फेरस सल्फेट के क्रिस्टल्स को हीट करेंगे तो सबसे पहला ऑब्जर्वेशन क्या हुआ कि फेरस सल्फेट इनिशियली डिकम्पोज करेगा into ferric oxide, sulphur dioxide and sulphur trioxide. उसके बाद the colour of the ferrous sulphate crystal will get change. तो हम लोगों का आंसर क्या क्या होगा, सबसे पहला आंसर हम लोग लिखेंगे कि Ferrous sulphate decomposes into ferric oxide, sulphur dioxide and sulphur trioxide. और जो दूसरा हम लोग आंसर लिखेंगे तो इसको लिखेंगे हम लोग ferrous sulphate, actually it is anhydrous ferrous sulphate, ferrous sulphate decomposes into ferric oxide, sulfur dioxide and sulfur trioxide. जो दूसरा चेंज है जिसको हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, वो दूसरा चेंज क्या होगा कि जो फेरस सल्फेट है जो ग्रीन कलर में था वो अपने कलर को चेंज करेगा। तो लिखेंगे हम लोग फेरस सल्फेट या फिर the green colour of the ferrous sulphate crystal will change, कैसे हो जाएगा, इनटू लाइट ग्रीन, है ना। तो आप चेंज पे भी छोड़ सकते हो, ये भी बता सकते हो कि फेरस सल्फेट डिकम्पोज कर रहा है तो हो क्या रहा होगा कि सल्फर डाइऑक्साइड जो है एक तरीके से पंजेंट स्मेल क्रिएट करेगा, जो कि एक तरह का वाफ्टिंग गैस है, नाक की तरफ जो है हमेशा आता है। ये भी हम लोग लिख सकते हैं। यदि हम लोग उसका एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन देखें तो बैलेंस केमिकल इक्वेशन हम लोग लिख सकते हैं कि जो फेरस सल्फेट है that is F E S O four, it was in solid state, इसको हम लोग हीट कर रहे थे तो हम लोगों को मिल रहा था ferric oxide that is F E two O three in solid state plus sulphur dioxide in gaseous state plus sulphur trioxide in gaseous state. यदि इसे बैलेंस करें तो देख रहे हैं कि यहाँ पे जो फेरस का अमाउंट है वो F E consist of two atom but F here F E consist of one atom. तो हम लोगों को सबसे पहले यहाँ पर टू एफ ई करना पड़ेगा ताकि फेरस का अमाउंट बैलेंस हो जाए। अब देख रहे हैं दो सल्फर है, ऑक्सीजन का अमाउंट कितना है, यहाँ पर तीन, यहाँ पे दो और यहाँ पे तीन, तो तीन दो पाँच और तीन आठ, है ना। यहाँ पे ऑक्सीजन भी आठ हो गया, सल्फर कितने हैं तो दो। Now this equation is now balanced. तो ये हम लोगों के पास जो इक्वेशन आया ये एक तरीके से बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन है।
ये हम लोगों के पास एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन हो गया। तो पहले वाले क्वेश्चन का हम लोग ये सब आंसर लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में कह रहा है कि write the chemical name and chemical formula of the salt used to remove the permanent hardness of water. कि पानी के जो, पानी का जो परमानेंट हार्डनेस होता है उसको हटाने के लिए जो हम लोग सॉल्ट यूज़ करते हैं उसका हम लोगों को केमिकल नेम भी लिखना है और उसका केमिकल फार्मूला भी लिखना है। तो जो केमिकल हम लोग यूज़ करते हैं परमानेंट हार्डनेस को हटाने के लिए वो होता है वॉशिंग सोडा। तो इसका केमिकल नेम क्या है, देख हम लोगों को क्वेश्चन पूछ रहा है chemical name, not the general name. तो जो केमिकल नेम है वो है सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेटेड, ये इसका केमिकल नेम है। किसका, तो वॉशिंग सोडा का, जिसका हम लोग यूज़ करते हैं पानी के परमानेंट हार्डनेस को हटाने के लिए। फिर हम लोगों को इसी में क्वेश्चन पूछ रहा है कि उसका केमिकल फॉर्मूला क्या है। तो उसका जो केमिकल फॉर्मूला होगा, केमिकल फॉर्मूला ये है N A two C O three into ten H two. जब हम लोग सोडियम कार्बोनेट का रिक्रिस्टलाइजेशन करते हैं तो हम लोगों को क्या मिल जाता है, तो सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेटेड यानी कि हम लोगों को वॉशिंग सोडा मिल जाता है। बनाते कैसे हैं, तो sodium carbonate that is N A two two C O three में जब हम लोग वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन मिलाते हैं that is ten H two O, तो ये बन जाता है N A two C O three into ten H two O. यहाँ पे ten H two O signify करता है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन को। तो जब हम लोग सोडियम कार्बोनेट का फिर से रिक्रिस्टलाइजेशन कर रहे हैं, मतलब सोडियम कार्बोनेट जो हम लोगों के पास एनहाइड्रस था, हम जब उसमें लिक्विड मॉलिक्यूल मिला रहे हैं तो हम लोगों को मिल रहा है sodium carbonate decahydrated aqueous state पे। ये जो हम लोगों को सब्सटेंस मिला, इसी सब्सटेंस को ही हम लोग क्या बोलते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं वॉशिंग सोडा।
ये हम लोगों के पास जो है इसको हम लोग बोलते हैं वॉशिंग सोडा। ये जो वॉशिंग सोडा होता है इसी का हम लोग यूज़ करते हैं for the treatment of permanent hardness of water. Question number three पर पूछा जा रहा है कि which of the following is not observed in a homologous series, और उसमें पूछ रहा है हम लोगों को give reason for your choice, कि अपने चॉइस के लिए रीजन दीजिए। सबसे पहला बोल रहा है कि चेंज इन केमिकल प्रॉपर्टी। तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ में जहाँ तक बदलाव की बात है होमोलोगस सीरीज में, तो केमिकल प्रॉपर्टी नहीं बदलती है। जब केमिकल प्रॉपर्टी नहीं बदलती है तो इसी चीज़ को यहाँ पे कह रहा है कि केमिकल प्रॉपर्टी बदल रही है, तो यही आंसर होगा कि केमिकल प्रॉपर्टीज जो है होमोलोगस सीरीज में चेंज नहीं होता है क्योंकि वो सेम फंक्शनल ग्रुप का है। जैसे कि यदि हम लोग कोई एक सेम फंक्शनल ग्रुप में लेंगे, जैसे कि C H three O H या फिर C two H five O H या फिर C three H seven O H, इन सभी का केमिकल प्रॉपर्टी रफली सेम होता है। तो केमिकल प्रॉपर्टीज इसमें चेंज नहीं होती है क्योंकि ये सेम होमोलोगस सीरीज के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद दूसरा ऑप्शन बोल रहा है कि difference in C H two and four fourteen U molecular mass, तो ये चीज़ हम लोगों को दिखता है। जितने भी होमोलोगस सीरीज हैं वो होमोलोगस सीरीज में सी एच टू का डिफरेंस होता है, मॉलिक्यूलर मास में फोर्टीन you का डिफरेंस होता है। साथ में वो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में ग्रेडेशन भी दिखाते हैं और उनका फंक्शनल ग्रुप हमेशा सेम होता है। So the answer will be A. और इसका आंसर क्यों होगा ए? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि केमिकल प्रॉपर्टीज़ जो हैं किसी भी होमोलोगस सीरीज का वो नहीं बदलता, because homologous series में जो फंक्शनल ग्रुप है वो सेम होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा जा रहा है कि why does the sun appears white at noon, कि दोपहर के समय सूरज जो है हम लोगों को सफ़ेद क्यों लगता है। दोपहर के समय सूरज को सफ़ेद लगने का कारण जो है ये रेले क्राइटेरिया से जुड़ा हुआ है। हम लोग जानते हैं कि जब हवा में जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स है जब बहुत लार्ज हो जाते हैं, जब भी कभी हवा में सस्पेंडेड पार्टिकल्स बहुत ज़्यादा बड़े होंगे तो वो मेनली क्या करते हैं कि वाइट लाइट को स्कैटर करते हैं। क्योंकि हम लोग जानते हैं कि रेले क्राइटेरिया से कि अमाउंट ऑफ स्कैटरिंग जो होता है कि कितना अमाउंट में स्कैटरिंग होगा, अमाउंट ऑफ स्कैटरिंग कितना लाइट स्कैटर होगा, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है फोर्थ पावर ऑफ लैम्डा का। यदि ये फोर्थ पावर ऑफ लैम्डा का इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो हम लोग इसे क्या कह सकते हैं?
दोपहर के समय जब सूरज स्लैंटिंग पोजीशन पे होता है, मतलब कि 90 डिग्री पोजीशन पे, तो अमाउंट ऑफ स्कैटरिंग बहुत कम होती है, क्योंकि हवा में जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स हैं वो सस्पेंडेड पार्टिकल बहुत ही कम इसके लिए ऑब्स्टिकल की तरह काम करते हैं। इसीलिए जो यहाँ पे हम लोग बेंडिंग फिनोमेना ऑफ लाइट का बात करते हैं, जिसको हम लोग रिफ्रैक्शन करते हैं, वो बहुत ही कम रिफ्रैक्ट हो पाता है। जब इसका रिफ्रैक्शन का अमाउंट कम है तो स्कैटरिंग का अमाउंट भी बहुत कम होता है। इसी कारण से दोपहर के समय जो ये लाइट स्कैटर करता है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में वाइट लाइट स्कैटर करता है। वाइट लाइट स्कैटर करने के कारण जो है ब्लू लाइट का और रेड लाइट का जो है स्कैटरिंग इसका बहुत ही कम होता है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं ना के बराबर स्कैटरिंग होती है। इसलिए दोपहर के समय हम लोगों को सूरज कैसा लगता है, तो हमें वाइट लगता है। क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा जा रहा है कि both a spherical mirror and a thin spherical lens have a focal length of minus fifteen centimetre, then what type of mirror and lens are these. कि यदि दोनों स्फेरिकल मिरर और एक पतला स्फेरिकल लेंस जो है इसका फोकल लेंथ यदि माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर हो जाए तो वो किस तरीके के लेंस होंगे और किस तरीके के मिरर होंगे। चलिए इसे समझते हैं। इसको समझने के लिए हमें new Cartesian sign convention property आना चाहिए, तब जाके हम ऐसे क्वेश्चंस को आंसर आसानी से दे सकते हैं। एंड फॉलोड बाय हमें मिरर का और लेंस का कंसेप्ट आना चाहिए। सबसे पहले एक मिरर के कंसेप्ट को देखते हैं कि एक मिरर का कंसेप्ट कैसा होता है। मान लेते हैं कि हम लोगों के पास कोई एक स्फेरिकल मिरर है। स्फेरिकल मिरर में यदि बाहर की तरफ हम लोग क्या करें कि पॉली सरफेस रखें, अंदर की तरफ रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, तो ऐसे केसेस में इस मिरर को हम लोग कहेंगे कॉनकेव। यदि ऐसे कर दिया जाए, मीन्स कि अंदर की तरफ पॉलिश्ड और बाहर की तरफ रिफ्रैक्टिंग, तो क्या होगा, सॉरी रिफ्लेक्टिंग, तो हम लोग जो सरफेस होगा उसको हम लोग ये वाले पोर्शन को क्या कहेंगे कि ये वाला पोर्शन हम लोगों के लिए कॉन्वेक्स है, इसके बीच में सेंटर है। इस सेंटर को हम लोग जानते हैं कि ये जो सेंटर होता है इसी को हम लोग कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। इस सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो लाइन ज्वाइन किया जाता है, ये जो लाइन होगा इसको हम लोग प्रिंसिपल एक्सिस बोलेंगे। इसे हम लोग बांट देते हैं दो पार्ट पे। एक पोर्शन हो गया हम लोगों का जो हम लोगों को कुछ इस तरीके से दिख रहा है शेप पर, ये हो गया कॉनकेव पार्ट, इसे पोल कहेंगे। यहाँ फोकस होगा और यहाँ पर सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा। यदि हम लोग न्यू कार्टेशियन साइन कन्वेंशन देखें तो new Cartesian sign convention property के हिसाब से किसी भी, आ, किसी भी चीज़ का डिस्टेंस, चाहे फोकल लेंथ का डिस्टेंस मेजर करना हो या फिर हमें रेडियस ऑफ कर्वेचर का डिस्टेंस मेजर करना हो या फिर हम लोगों को ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मेजर करना हो, इमेज डिस्टेंस मेजर करना हो, तो हमेशा हम लोग कहाँ से मेजर करते हैं, पोल से। इसका मतलब कि पोल को हम लोग क्या समझ सकते हैं कि pole is considered to be the origin, कि जो पोल होगा वो क्या होगा, तो ओरिजिन होगा।
यदि पोल ओरिजिन है तो हम लोग जानते हैं एक Cartesian sign convention property. Cartesian sign convention property में ये एक्स एक्सिस है, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये नेगेटिव वाई डैश एक्सिस है। ये ओरिजिन है। ओरिजिन से लेफ्ट की तरफ जो वैल्यूज़ होंगे वो नेगेटिव होंगे। इसका मतलब फोकल लेंथ नेगेटिव है, तो फोकल लेंथ नेगेटिव कब होगा? जब उसको ओरिजिन से लेफ्ट की तरफ रखा गया है। ऑब्जेक्ट को यदि हम लोग लेफ्ट की तरफ रखेंगे तो क्या होगा कि फोकल लेंथ नेगेटिव कहलाएगा। एक कॉनकेव मिरर के लिए फोकल लेंथ हमेशा नेगेटिव होता है। ये तो आया स्फेरिकल मिरर का बात। यदि हम लोग स्फेरिकल लेंस पे देखें तो स्फेरिकल लेंस को यदि हम लोग बनाएंगे तो कुछ इस तरीके से कंसेप्ट पे देख सकते हैं। ये जो बीच वाला पार्ट आया, इस पार्ट को ही हम लोग बोलेंगे कि ये वाला पार्ट हम लोगों के लिए क्या है, तो कॉन्वेक्स है। ये वाला पार्ट हमारे लिए क्या है, तो ये पार्ट हम लोग, यदि इस पार्ट को हम लोग कॉन्वेक्स बोलेंगे तो हम लोग क्या करते हैं, सपोज that एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं जो दोनों बाउंड्री को क्रॉस कर रहा है। जो बीच वाला पॉइंट होगा उसको हम लोग कहेंगे ऑप्टिकल सेंटर। ये जो बीच वाला पॉइंट है ये हम लोगों के लिए ऑप्टिकल सेंटर कहलाएगा। अब क्या है कि यदि कोई एक रे ऑफ लाइट को हम लोग जो है इजेक्ट करें, सपोज that infinity पे हम ऑब्जेक्ट को रखे हैं, तो ये क्या करेगा कि एक parallel beam of light eject करेगा जो लेंस से टकराने के बाद किसी एक स्पेशल पॉइंट से पास होगा, and this special point is called focus. ये स्पेशल पॉइंट को ही हम लोग कहेंगे कि ये वाला पॉइंट जो है वो क्या है, तो हम लोगों के लिए फोकस है। यदि ये स्पेशल पॉइंट फोकस कहला रहा है तो हम लोग फोकल लेंथ को मेजर करेंगे from optical centre to the focus, that is the first principal focus. यदि ये फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस है तो हम लोग मेजर करेंगे जो डिस्टेंस वो यहाँ से लेकर यहाँ तक का होगा। इसमें it means that कि कार्टेशियन प्लेन के राइट के तरफ ये फोकल लेंथ पाया जा रहा है। इसका मतलब क्या कि ये जो फोकल लेंथ का वैल्यू होगा वो फोकल लेंथ का वैल्यू कैसा होगा, तो पॉजिटिव होगा। अब आते हैं, चलिए ये तो था कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्केव लेंस को देखते हैं। यदि एक कॉन्केव लेंस हमारे पास है, कॉन्केव लेंस को बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों सरफेसेस को कुछ इस तरीके से जोड़ना पड़ेगा।
जो बीच वाला पार्ट बना वो हम लोगों के लिए कॉन्केव लेंस हो जाएगा। इसके सेंटर से यदि एक लाइन ड्रॉ करें और दोनों सेंटर को ज्वाइन करने वाला एक लाइन यदि ड्रॉ करें तो जो बीच वाला पॉइंट होगा इसे हम लोग कहेंगे ऑप्टिकल सेंटर। अब हम लोग जानते हैं कि यदि इन्फिनिटी पे कोई एक ऑब्जेक्ट को रखे हैं तो इन्फिनिटी से ये रेज ऑफ लाइट को इजेक्ट कर रहा है। Since it is a concave lens तो ये लाइट को क्या करेगा, डाइवर्ज कर देगा। जब लाइट को ये डाइवर्ज कर रहा है तो हम लोग कुछ इस तरीके से देखेंगे, इस तरीके से डाइवर्जिंग होगा। यदि हम इसे पीछे की तरफ मिलाएं तो देखेंगे कि किसी एक पॉइंट पर ये मीट कर रहा है। जब ये किसी एक पॉइंट पे मीट कर रहा है तो जिस पॉइंट पे मीट करता है उसे हम लोग कहते हैं फोकस। तो ऑप्टिकल सेंटर से फोकस तक का जो डिस्टेंस होता है उसे ही फोकल लेंथ कहते हैं। तो एक कॉन्केव लेंस के लिए हम लोगों का जो वैल्यू होगा फोकल लेंथ का वो कैसा होगा, नेगेटिव होगा। क्यों? क्योंकि ये ऑप्टिकल सेंटर से लेफ्ट की तरफ लाई करता है। यदि यही वाला ऑप्टिकल सेंटर से राइट की तरफ लाई करता तो वो पॉजिटिव होता। इसका मतलब हम लोग इसका आंसर क्या लिखेंगे कि ये जो क्वेश्चन पूछ रहा था कि दोनों स्फेरिकल मिरर और पतला स्फेरिकल लेंस है, उन दोनों का focal length minus fifteen centimetre है। तो माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर कब होगा? तो माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर मिरर के लिए तब होगा जब मिरर कॉन्केव मिरर हो, और लेंस के लिए कब होगा जब लेंस कॉन्केव लेंस हो।